तो प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। प्यारे विद्यार्थियों, मैं आप सभी के लिए लेकर आ गया हूँ वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा 12वीं गणित विषय का। तो वीडियो को शुरू करें उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि आप सबको हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर मिलते रहे। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा 12वीं गणित विषय का फुल पेपर। तो वीडियो शुरू करें उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबा लें। दोस्तों अभी कुछ समय बाद अब आपकी परीक्षा शुरू होने वाली है, तो इसलिए आप सभी लोग <coughs> एक बार इस वीडियो को पूरा देखकर ज़रूर जाइएगा, क्योंकि आज हम देखने वाले हैं कक्षा 10वीं गणित विषय का फुल पेपर। तो वीडियो में मैं आपको पूरा पेपर बताऊंगा कि किस प्रकार का आपका पेपर होगा, कितने सारे प्रश्न आपके पेपर में से पूछे जाएंगे जो कि परीक्षा में आने वाले हैं। तो चलिएगा दोस्तों, तो चलिएगा दोस्तों वीडियो को शुरू करते हुए देखते हैं कि आपका परीक्षा पेपर कैसा होगा और कितने सारे प्रश्न आपके परीक्षा पेपर में से पूछे जाएंगे। ए टू जेड में आपको सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो इसलिए प्लीज़ पूरा वीडियो देखकर ज़रूर जाइएगा, जिससे कि आपको प्रत्येक प्रश्न आसानी से समझ में आ सके। आज हम सब कुछ देखने वाले हैं, ये भी हम जानेंगे कि आपके पेपर में से किस प्रकार से प्रश्न बन के आते हैं और क्या-क्या प्रश्न होते हैं। सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, तो इसलिए प्लीज़ आप सभी लोग पूरे पेपर को देखकर ज़रूर जाइएगा, जिससे कि आपको पूरा प्रश्न पत्र समझ में अच्छे से आ सके। तो चलिएगा दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि आपका पेपर कैसा होगा, कितने प्रश्न उसमें से पूछे जाएंगे और किस प्रकार से आपको दोस्तों उनके जवाब लिखने हैं। ए टू जेड प्रत्येक चीज़ें आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, तो इसलिए प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि पूरा वीडियो देखकर ज़रूर जाइएगा। तो चलिएगा दोस्तों वीडियो को शुरू करते हुए देखते हैं कि आपका पेपर कैसा आएगा। दोस्तों आप ये देख सकते हो खंड बा है आपके पेपर का। यहाँ से दोस्तों आपसे दो दो अंक वाले प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये वाला प्रश्न दिया गया है, आप ज़रूर इस प्रश्न को ज़रूर लगा लें, आप पता कर लें कि किस पार्ट से लिया गया और कहाँ से लिया गया। बिल्कुल ये आपके परीक्षाओं में आएगा, बिल्कुल आप इसको लगा के ज़रूर देख लें। अगला क्वेश्चन की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये वाला क्वेश्चन दिया गया है, आप इसको पूरा लगा के देख लें, बिल्कुल ये आपसे परीक्षाओं में पूछा जाएगा, ये आपसे दो अंकों में पूछा जाने वाला प्रश्न है, तो आप इसको ज़रूर लगा के देख लें। और उसी के नीचे आप देख सकते हो ये वाला क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 8, मान ज्ञात कीजिए। तो आपको ये मान ज्ञात करने वाले क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, तो आप सभी लोग इसको भी लगा के देख लें अच्छे से, जिससे कि आपकी तैयारी हो सके दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ने दोस्तों इन प्रश्नों को लगाना सीख लिया होगा। इसके अलावा अगला प्रश्न ये है, आप इसको भी देख लें दोस्तों और इसको भी अच्छे से लगाना सीख लें कि किस प्रकार से आपको इसको पूरा हल करना है। तो पूरा का पूरा एक क्वेश्चन जो मैं आपको बता रहा हूँ सभी आप लोग इसको हल करना अच्छे से सीख लें, क्योंकि अब आपके पास में काफ़ी कम समय बचा है। तो आप इस कम समय का सदुपयोग करते हुए इन प्रश्नों को ज़रूर हल करना सीख लें, जिससे कि दोस्तों आप सबकी तैयारियाँ भी अच्छे से हो सके। तो चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये रहा, आप इसको भी देख लें। ये भी आपसे दो अंकों में पूछा जाएगा, पूरी तरह से आप इस क्वेश्चन को भी देख सकते हो। तो आप पूरा का पूरा ये क्वेश्चन देख लें और इसको समझ भी लें, जिससे कि आप इसको समझ पाए और पूरा का पूरा आप इसको हल भी कर पाएंगे। दोस्तों आप इस क्वेश्चन को देख लेंगे और इसको हल भी कर लेंगे। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये देखिएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह में इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, आप यहाँ से इनको देख सकते हो। क्या दिया गया है, एक झील, एक स्थिर झील में एक पत्थर डाला जाता है और तरंगे वृत्तों में चार सेंटीमीटर से गति से चलती। जब वृत्ताकार तरंग की त्रिज्या दस सेंटीमीटर हो तो उस क्षण घिरा हुआ क्षेत्रफल कितनी तेज़ी से बढ़ रहा है। तो ये आपको ज्ञात करना दोस्तों, किस प्रकार से आपको ये हल करना है, आप करके इसको देख सकते हो। और उसके अलावा दोस्तों उसी के नीचे ये वाला क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, आप प्रत्येक प्रश्न को हल करके ज़रूर देख लें। और अगला क्वेश्चन ये दिया गया है, आप सभी लोग क्वेश्चन नंबर बारह को भी हल करेंगे और अच्छे से इसको समझ लेंगे। दोस्तों इस प्रकार का क्वेश्चन पेपर आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा। मैंने दोस्तों इस वीडियो में आपको क्वेश्चन नंबर छः से बताना स्टार्ट किया, लास्ट में दोस्तों मैं अब सभी क्वेश्चन भी बताऊंगा, तो अब तब तक आप इतना ज़रूर देखें। और इसी के अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन ये दिया गया, आप लोग इस क्वेश्चन को भी देखेंगे और नोट कर लेंगे अच्छे से। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपने इस क्वेश्चन को भी नोट कर लिया होगा। और उसी के नीचे अगला क्वेश्चन ये दिया गया, आप लोग इस क्वेश्चन को भी देखेंगे और नोट कर लेंगे। ये क्वेश्चन नंबर चौदह है, पूरा का पूरा आप इसको यहाँ से नोट कर सकते हो। तो आप लोग इसे देखेंगे और नोट कर लेंगे बराबर। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं। तो अगले कुछ क्वेश्चन ये दिए गए, आप लोग सभी लोग इनको देखेंगे और इनको याद भी कर लेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, जांच कीजिए कि क्या समुच्चय में द्वारा परिभाषित संबंध आर समतुल्य सामयिक संक्रामक है, तो आप इसको देख लें। अगला क्वेश्चन ये देख लेंगे आप लोग। तो आप सभी लोग इनको देखते चलें। आगे आप ये देख सकते हो क्वेश्चन नंबर तेरह दिया, सोलह दिया गया है, आप इसको भी देख लें और सीख लेंगे। तो आप सभी लोग इन क्वेश्चन को देखते चले और सीखते चले बराबर। इस प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों आपसे परीक्षा में पूछे जाएंगे। पूरे क्वेश्चन आप यहाँ से देख सकते हो। तो आप सभी लोग इन क्वेश्चन को देख लेंगे और इनको अच्छे से याद भी कर लेंगे दोस्तों। बिल्कुल आपसे परीक्षाओं में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, पूरे के पूरे आप इनको देखते चलें। और उसी के नीचे अगर देखा जाए दोस्तों तो आगे कुछ क्वेश्चन ये है, आप लोग इनको भी देखेंगे और इनको इस प्रकार से नोट कर लेंगे दोस्तों। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको परीक्षाओं में देखने को मिल जाएंगे। पूरे के पूरे क्वेश्चन आप इनको अच्छे से याद करके ज़रूर जाइएगा। और उसी के नीचे एक ये वाला क्वेश्चन दिया गया है, किसानों की एक सहकारी समिति के पास दो फसलों एक्स और वाई उगाने के लिए पचास हेक्टेयर भूमि है, फसल एक्स वाई। तो ये पूरा जो क्वेश्चन है आप इसको देख लेंगे और इसको पूरा हल भी कर लेंगे।
तो आगे देखते हैं कि आगे और कौन से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो आप ये देख सकते हो, ये वाला क्वेश्चन नंबर बीस आपसे पूछा जाएगा, आप पूरा इसको देख सकते हो। ये बड़े वाले टाइप के क्वेश्चन है, मतलब इसको करने में भी आपको थोड़ा समय लगेगा, तो आप इनको अभी करके अच्छे से देख लें। और उसी नीचे अगला ही आप ये देख सकते हो, ये वाला दिया गया क्वेश्चन, आप लोग इसको भी देख लेंगे। वाह, अगला क्वेश्चन नंबर इक्कीस यहाँ पर आपको दिया गया है, आप लोग इसको भी देखेंगे और नोट कर लेंगे। तो आप इस क्वेश्चन को देखिए और बराबर इसको नोट कर लें। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर बाईस दिया गया है और उसी के नीचे क्वेश्चन नंबर तेईस दिया गया। क्वेश्चन नंबर बाईस ये है, तो आप इसको देखेंगे और नोट कर लेंगे। चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आप ये देख सकते हो, ये क्वेश्चन नंबर तेईस है दोस्तों, आप लोग इसको देख लें पूरा और इसको भी नोट कर लें। और उसी के अथवा में दोस्तों ये आपको ये वाला क्वेश्चन मिलेगा, आप लोग इसको भी देख लेंगे। तो पूरे के पूरे क्वेश्चन है दोस्तों जो कि मैंने आपको बता दिए, ये पूरे क्वेश्चन वह हैं जो कि आपकी परीक्षाओं में देखने को मिलेंगे आपको। तो टोटल इसमें दोस्तों तेईस क्वेश्चन हैं जो कि मैंने आप सबको बता दिए हैं। आप सभी लोग कम से कम इन प्रश्नों को ज़रूर एक बार लगा के जाए, और अगर आपके पास में समय बच रहा तो आप दोस्तों इनके अलावा भी और कुछ क्वेश्चन लगा सकते हैं, क्योंकि ये जो मैं बता रहा हूँ दोस्तों ये आपकी परीक्षाओं के लिए एक मॉडल प्रश्न पत्र में से बता रहा हूँ, यानी कि दोस्तों इसमें से काफ़ी सारे प्रश्न आपकी परीक्षाओं में आ सकते हैं, पर बिल्कुल आप सौ परसेंट इसी के भरोसे ना रहे। अगर आपके पास में समय है तो आप काफ़ी और भी क्वेश्चन इसमें से देख कर लगा सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नमस्कार।